नमस्कार मित्रों, Akshaj DigiTech में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में हम Microsoft Word 2010 में कोई डॉक्यूमेंट तैयार करते समय या टाइप करते समय अगर हम कीबोर्ड शॉर्टकट का यूज करते हैं, इस्तेमाल करते हैं, तो उस कार्य को हम जल्दी से और आसानी से कम समय में निपटा सकते हैं। Microsoft Word 2010 ओपन करते हैं। ये वर्ड 2010 ओपन हो गया है और एक डॉक्यूमेंट हमारा खुला हुआ है, आईडी कार्ड डिटेल्स के नाम से है। अगर हमें न्यू पेज ओपन करना है तो कीबोर्ड का कंट्रोल के साथ एन प्रेस करेंगे और न्यू पेज ओपन हो जाएगा। इसके बाद अपनी इंडेंट की और जो भी सेटिंग करनी है वो हम करके फिर हम डॉक्यूमेंट टाइप करना प्रारंभ करते हैं। अब हम शॉर्टकट के बारे में सीखते हैं। कीबोर्ड से ये जो माइनस का निशान है ये तीन बार प्रेस करेंगे और इंटर प्रेस करेंगे, एक लाइन ड्रा हो जाएगी। किसी भी डॉक्यूमेंट, किसी भी सेंटेंस के नीचे या पैराग्राफ के नीचे अगर हमें लाइन ड्रा करनी है तो हम इस तरह लाइन ड्रा कर सकते हैं। इसके बाद अगर इससे मोटी हमको लाइन चाहिए तो हम शिफ्ट प्रेस करेंगे और अंडर स्कोर ये तीन बार प्रेस करेंगे, इंटर प्रेस करेंगे, मोटी लाइन हमको मिल जाएगी। अगर डबल लाइन हमको चाहिए तो इक्वल टू तीन बार, यानी बराबर का निशान तीन बार टाइप करेंगे, इंटर प्रेस कर देंगे, हमें डबल लाइन मिल जाएगी। न्यूमेरिक कीज़ में एट नंबर के ऊपर स्टार जैसा निशान है जिसे हम एस्ट्रिस्क कहते हैं। अगर तीन बार इसे टाइप कर इंटर प्रेस करेंगे तो हमको स्क्वायर डॉटेड लाइन मिल जाएगी। अब अगर इस डॉक्यूमेंट को जो हमने तैयार किया है अगर सेव करना चाहते हैं तो कंट्रोल प्रेस किए हुए एस प्रेस करेंगे तो यहाँ पर ये सेव एज डायलॉग बॉक्स आ जाएगा और यहाँ पर हम जो भी नाम देना चाहें नाम दे करके हम इसे सेव कर देंगे। जिस भी लोकेशन पर, चाहे डेस्कटॉप पे सेव करना हो, डॉक्यूमेंट में सेव करना हो, जिस भी लोकेशन में सेव करना चाहते हैं सेव कर देंगे। तो डॉक्यूमेंट पे हम क्लिक कर देते हैं और ये डॉक्यूमेंट पे सेव हो जाता है। इसे हम डिलीट कर देते हैं। कंट्रोल के साथ ए प्रेस करेंगे, ये पूरा सेलेक्ट हो जाएगा और कीबोर्ड के डिलीट को प्रेस करेंगे और ये डिलीट हो जाएगा। अगर हमें दूसरा डॉक्यूमेंट खोलना है, कंट्रोल के साथ ओ प्रेस करेंगे, डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा और जहां कहीं भी हमारा डॉक्यूमेंट है हम यहां से स्क्रॉल करके और उसे हम ओपन कर लेंगे। डेस्कटॉप पर हमारा ये सैंपल टेक्स्ट है, जिसे हम ओपन पर क्लिक करते हैं और ये ओपन हो जाता है। कंट्रोल के साथ ए प्रेस करेंगे, ये पूरा सेलेक्ट हो जाएगा और कीबोर्ड के डिलीट को प्रेस करेंगे और ये डिलीट हो जाएगा। अब हमें कुछ काम आगे करना है पैराग्राफ को लेकर के, तो हम एक रैंडमली पैराग्राफ कैसे ला सकते हैं। Equal to R A N D rand open bracket close bracket और इंटर प्रेस करेंगे। यहाँ पर ये तीन पैराग्राफ आ गए। अगर हम चाहते हैं कि पैराग्राफ चार पैराग्राफ आ जाएं, उसमें लाइनें पाँच हो जाएं, छः हो जाएं, तो हम इसी प्रकार से इक्वल टू और रैंड ओपन ब्रैकेट और यहाँ फोर और कॉमा फाइव और ब्रैकेट क्लोज और इंटर प्रेस कर देंगे। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि उसमें हमने फोर डाला था, तो एक दो तीन चार पैराग्राफ हैं। तो इस तरह से पैराग्राफ हम इंसर्ट कर सकते हैं। अब इसी पैराग्राफ में हम आगे शॉर्टकट देखते हैं। अगर हमको कुछ टेक्स्ट इसमें से बोल्ड करने हैं, हम मान लीजिए कि ये on the insert tab bold करना है, तो कंट्रोल प्लस बी प्रेस करेंगे और ये बोल्ड हो जाएगा। दोबारा अगर हम प्रेस कर देंगे कंट्रोल प्लस बी तो ये बोल्ड हट जाएगा। इसी प्रकार से कंट्रोल और आई प्रेस करने पर ये इटैलिक हो जाएगा। इसको हम बड़ा करके देख लेते हैं और अगर फिर कंट्रोल आई मैंने प्रेस किया तो ये इटैलिक भी हट गया। अब अगर अंडरलाइन करना है तो हम कंट्रोल प्लस यू प्रेस करेंगे, अंडरलाइन हो जाएगा। कंट्रोल प्लस यू दोबारा प्रेस करते हैं और ये अंडरलाइन हट जाता है। इसके बाद अगर इसको एक बार हम फिर हटा देते हैं ये सारे पैराग्राफ। हमने एक्स टाइप किया और इसे सब स्क्रिप्ट में चेंज करना है या सब स्क्रिप्ट के रूप में इसे टाइप करना है, तो जैसा कि हम जानते हैं कि कंट्रोल के साथ इक्वल टू प्रेस करेंगे, कर्सर यक्स के डाउन लाइन में ब्लिंक होने लगेगा और यहाँ पर वन टू थ्री फोर जितना भी हमको नंबर्स टाइप करने हैं हम टाइप कर सकते हैं।
अगर कंट्रोल के साथ इक्वल टू फिर प्रेस कर दिया तो ये नॉर्मल पोजीशन में आ गया। और अगर ऊपर अप लाइन में हमको वन टू थ्री या नंबर्स टाइप करने हैं तो शिफ्ट के साथ कंट्रोल प्रेस किए हुए और यहाँ पर ये प्लस प्रेस करेंगे और कर्सर ऊपर ब्लिंक होने लगेगा और हम यहाँ पर नंबर जो भी टाइप करना चाहें टाइप कर सकते हैं। फिर अगर वापस आना है तो शिफ्ट कंट्रोल और प्लस ही प्रेस करेंगे, नॉर्मल पोजीशन में कर्सर आ जाएगा। इसके बाद पैराग्राफ टेक्स्ट लेते हैं, ये मैंने ले लिया है। अब अगर इसमें पूरे पैराग्राफ को या वर्ड को फॉन्ट्स बड़े करने हैं, वर्ड या पैराग्राफ हम सेलेक्ट कर लेंगे और फिर शिफ्ट कंट्रोल और इधर है ग्रेटर देन, ये ग्रेटर देन इसको हम प्रेस करते जाते हैं, ये फॉन्ट्स बड़े होते जाते हैं। अब अगर हमको छोटा करना है, शिफ्ट कंट्रोल प्रेस किए हुए लेस देन प्रेस करेंगे और ये फॉन्ट छोटे होते जाएंगे। तो इस प्रकार से हम ये फॉन्ट्स छोटा बड़ा कर सकते हैं। अब हम टेक्स्ट पैराग्राफ अलाइनमेंट पर आते हैं। सबसे पहले हम टेक्स्ट को सिलेक्ट कर लेते हैं। पैराग्राफ जो है लेफ्ट साइड में अलाइन है। अब अगर इसको हमको सेंटर में करना है तो कंट्रोल प्लस ई यानी कंट्रोल प्रेस किए हुए ई प्रेस करेंगे तो बीच में ये हो जाएगा। हम कंट्रोल प्रेस किए हुए ई प्रेस करते हैं, ये सेंटर में सब अलाइन हो जाते हैं। अगर राइट साइड में करना है तो कंट्रोल के साथ आर प्रेस करेंगे और अगर जस्टिफाई करना है तो कंट्रोल के साथ जे प्रेस करेंगे। तो इस प्रकार से हम पैराग्राफ को शॉर्टकट से अलाइन कर सकते हैं। किसी पोर्शन को हमको हटा करके और दूसरी जगह पेस्ट करना है, सबसे पहले हम टेक्स्ट को सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल के साथ एक्स प्रेस करेंगे, यह हट जाएगा यहाँ से और जहाँ चाहें हम वहाँ ले जा करके इसे कंट्रोल के साथ we press करेंगे और ये वहाँ पेस्ट हो जाएगा। अगर किसी टेक्स्ट को हमको वहाँ से हटाना नहीं है बल्कि कॉपी और पेस्ट करना है, सबसे पहले हम टेक्स्ट को सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल के साथ सी प्रेस करेंगे, उससे कॉपी होगा। कहीं भी हमको पेस्ट करना है वहाँ कर्सर ले जाएंगे और वहाँ पर कंट्रोल we से हम पेस्ट कर देंगे। आते हैं कुछ शॉर्टकट और देख लेते हैं। अगर कॉपीराइट का हमें सिंबल टाइप करना है तो हम ओपन ब्रैकेट फिर सी टाइप करेंगे और ब्रैकेट क्लोज कर देंगे। वैसे ये देख रहे हैं कि सर्किल के अंदर सी लिख गया। इसी प्रकार से अगर हमें टी एम ट्रेडमार्क वाला टाइप करना है तो हम किसी वर्ड के राइट अप कॉर्नर पे कैसे टाइप करेंगे। अब हम एक वर्ड कोई टाइप कर लेते हैं और उस पर हम टाइप करके देखते हैं। वर्ड हमने टाइप किया और कंट्रोल आल्ट टी प्रेस करेंगे और यहाँ कॉर्नर पे टी एम टाइप हो जाएगा। अगर डॉक्यूमेंट या एप्लीकेशन कुछ भी टाइप करते समय हमें डेट और टाइम की अगर आवश्यकता है कि ऑटोमेटिक, तो जो कंप्यूटर में उस समय टाइम शो हो रहा होगा, जो डेट होगी, वही इस पर कैसे टाइप करेंगे। हम शिफ्ट के साथ आल्ट और टी टाइप करेंगे तो ये टाइम आ जाएगा। इस समय 6:53 है पीएम, तो वो शो होने लगा। अगर हमें डेट चाहिए तो शिफ्ट आल्ट डी प्रेस करेंगे और डेट आ जाएगी। तो इस प्रकार से हम शॉर्टकट यूज़ करके हम अपने समय को बचा सकते हैं और अच्छे से डॉक्यूमेंट को हम तैयार कर सकते हैं। जानकारी अगर अच्छी लगी मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को अभी तक आपने अगर सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन अवश्य प्रेस कर दीजिए जिससे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। अब अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ फिर मुलाकात होती है। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद।